Let's do question number 2 of exercise 1.2, that is integers. हम क्वेश्चन नंबर 1 ऑलरेडी कर चुके हैं, उसका लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए करते हैं question number 2। Question number 2 में फर्स्ट पार्ट में कह रहा है write a pair of negative integers whose difference gives 8। हमें ऐसे पेयर ऑफ Integers बताने हैं जिस नेगेटिव Integers, दोनों नेगेटिव Integers होने चाहिए। देखिए ये ध्यान रखिएगा, पेयर ऑफ नेगेटिव Integers कह रहा है तो दोनों Integer नेगेटिव होने चाहिए, जिसका डिफरेंस, जिसको माइनस करके हमारा क्या आना चाहिए, 8 आना चाहिए। तो हम लेट कर लेते हैं ए पार्ट के लिए, let the two integers be, integers be A and B है। अब दोनों नेगेटिव Integers होने चाहिए, तो putting A equals to minus, दोनों माइनस के पेयर ऑफ नेगेटिव Integers. अब डिफरेंस करना है, डिफरेंस में मतलब अगर मैं 13 रखती हूँ और b हमें माइनस का 5, दोनों नेगेटिव Integers होने चाहिए इसलिए माइनस का 5, क्योंकि हमें पता है 13 में से 5 गया इज 8 होता है, राइट। तो अब देखिए डिफरेंस कह रहा है तो a माइनस बी करके देखना है, तो a की वैल्यू थी माइनस थर्टीन और b की वैल्यू थी माइनस फाइव, तो ये कितना आ जाएगा minus thirteen minus minus plus, देखिए again minus minus plus five as it is. अब दोनों साइन डिफरेंट है, एक माइनस का है एक प्लस का है, तो आपस में क्या हो जाएंगे, सब्ट्रैक्ट हो जाएंगे और साइन बड़े वाले का लग जाएगा। लेकिन यहां तो हमारा 8 आना चाहिए था, ये माइनस एट आ रहा है, तो फिर अब ये तो नहीं हो सकता इसका मतलब। अब नेक्स्ट पेयर बना के देखते हैं कि क्या, नेक्स्ट वैल्यू रख के देखते हैं कि क्या ये पेयर हो सकता है। अब देखिए अगर मैं ए को, क्योंकि ये माइनस का अगर प्लस का लाना है तो ये बाद वाली वैल्यू बिग होनी चाहिए, राइट। तो इन दोनों को अगर मैं इधर और इधर ट्रांसफर कर देती हूँ, देखते हैं आता है कि नहीं आता है। इसके बहुत सारे आंसर्स हो सकते हैं, रख रख के देखना पड़ेगा। देखिए पुटिंग, अब ए को मैं माइनस फाइव कर रही हूँ और बी को मैं माइनस थर्टीन कर रही हूँ, तो ए माइनस बी क्या हो जाएगा, minus five minus minus thirteen हो जाएगा। अब ब्रैकेट ओपन करेंगे तो माइनस फाइव, और हमें पता है माइनस माइनस प्लस होता है तो प्लस का थर्टीन। अब ये दोनों ऑपोजिट साइन हो गए तो आपस में सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, तो थर्टीन में से फाइव गया एट, लेकिन साइन किसका लगेगा, बड़ी डिजिट का, प्लस था तो कोई साइन लगाने की जरूरत नहीं है प्लस की, और एट ही लाना था हमें, देखिए एट ही लाना था, यहाँ पे एट ही आ रहा है, तो हेंस हमारे को अपने पेयर ऑफ Integers मिल गए हैं। Hence The two pair, the two pair of negative integers are, negative integers are minus five and minus thirteen. आप चाहें तो कोई और सी वैल्यू भी रख सकते हैं, लाइक like अगर आप 12 और 20 भी रख सकते हैं, 10 और 2 भी रख सकते हैं, कुछ भी रख सकते हैं, राइट। अब नेक्स्ट पार्ट करते हैं अपना। B part is write a negative integer and a positive integer. एक नेगेटिव Integer लेना है, एक पॉजिटिव Integer लेना है, whose sum is minus five. एक नेगेटिव है, एक पॉजिटिव है और जिनका सम हमारा माइनस फाइव है। तो लेट कर लेते हैं बी पार्ट में, लेट अगेन टू Integers ले रहे हैं, तो let the two integers be integers be A and B. A and B हमारे दो Integers हैं। अब क्वेश्चन में क्या कह रहा है, एक नेगेटिव Integer है, एक पॉजिटिव Integer है। अब वो क्वेश्चन में क्या कह रहा है, whose sum is minus five, दोनों का सम माइनस फाइव है, तो ए प्लस बी हमारा माइनस फाइव है। अब हम कैसे वैल्यूज पुट करेंगे, देखिए अब वो कह रहे हैं नेगेटिव है Integer, एक पॉजिटिव Integer, तो ए की वैल्यू हम नेगेटिव Integer ले लेते हैं, putting a equals to negative integers. अब हमें पता है फाइव कब आता है, या तो थ्री और टू सम कह रहा है तो थ्री और टू को ऐड कर लेंगे तो हमारा माइनस फाइव आ जाएगा। तो अगर मैं एक, लेकिन एक नेगेटिव और एक पॉजिटिव लेना है, तो अगर मैं ए की वैल्यू अब मैं माइनस सेवन लेती हूँ और बी की वैल्यू मैं टू लेती हूँ। क्यों, एक एक हमें नेगेटिव Integer लेना था, एक पॉजिटिव, और हमें पता है सेवन को टू में से माइनस करके हमारा कितना आता है, फाइव आता है, राइट। तो हमने यही लिया। अब a प्लस बी करके देखेंगे तो कितना आ रहा है, माइनस सेवन प्लस टू, तो ये कितना आ गया, दैट इज माइनस फाइव आ गया। इसके और भी आंसर हो सकता है, जैसे कि अगर मैं a की वैल्यू सिक्स माइनस सिक्स ले लूं और b की वैल्यू वन ले लूं तो भी आ जाएगा मेरा आंसर। देखिए कैसे, putting a equals to minus six and b equals to one, right. तो ये कितना आ जाएगा, a प्लस बी करना है तो अगेन माइनस सिक्स प्लस वन, तो ये माइनस फाइव ही आ गया, और हमें क्या चाहिए था, माइनस फाइव ही चाहिए था। तो कोई जरूरी नहीं है कोई एक ही आंसर हो, कुछ क्वेश्चंस के बहुत सारे आंसर्स होते हैं। लाइक इसके ये माइनस सेवन एंड टू भी ले सकते हैं, माइनस सिक्स एंड वन भी ले सकते हैं, राइट। तो hence नेगेटिव Integer क्या हुआ, negative integer is minus seven and positive integer भी टू है, राइट। अब let's do third part now. Third part में कह रहा है write a negative integer and a positive integer whose difference is minus three. देखिए अब एक नेगेटिव Integer है, एक पॉजिटिव Integer है, जिनका डिफरेंस माइनस थ्री है। तो कैसे करेंगे, देखिए अब सी पार्ट के लिए हम लेट कर लेते हैं again, let the two integer, the two integer be क्या है हमारे, ए एंड बी है, फिर से ए एंड बी ले लिया। अब उन दोनों का डिफरेंस हमारा क्या कह रहा है, माइनस थ्री कह रहा है, राइट। अब पुटिंग, अब क्वेश्चन में एक नेगेटिव और एक पॉजिटिव Integer कह रहा है, तो अगर ए की वैल्यू थ्री कब आएगा, जब हम फाइव में से टू माइनस कर देंगे तो हमारा थ्री आ जाएगा। तो देखिए अगर मैं बड़े वाले की वैल्यू नेगेटिव Integer और दूसरे वाले की पॉजिटिव Integer, देखिए एक नेगेटिव है और एक पॉजिटिव है, अगर लेती हूं तो क्या मेरा आंसर आता है, a minus b, that means minus five minus two, तो ये तो दोनों माइनस के हो गए और आंसर मेरा माइनस सेवन आ रहा है, लेकिन कितना आना चाहिए, माइनस थ्री, तो ये नहीं ले सकते। इसका मतलब हमारे कुछ दोनों ऐड होंगे, तो इसका मतलब थ्री कब आएगा, टू प्लस वन करके थ्री आ जाएगा। तो अगेन मैंने पुटिंग ए की वैल्यू माइनस टू ले ली या माइनस वन भी ले सकते हैं, बी की वैल्यू वन ले ली, राइट। तो ये कितना आएगा, ए माइनस बी किया तो, तो ये आ गया हमारा माइनस टू माइनस वन, तो दोनों माइनस के हो गए तो माइनस थ्री आ गया। तो हम कह सकते हैं हेंस नेगेटिव Integer कौन सा हुआ, नेगेटिव Integer हमारा हुआ माइनस टू और पॉजिटिव Integer क्या हुआ हमारा, दैट इज वन। आप चाहें तो इसकी जगह वन माइनस का और इसकी जगह प्लस का टू भी ले सकते थे, राइट, कुछ भी कर सकते थे तो आंसर तब भी यही आता, राइट। ये इधर आ जाए नेगेटिव Integer माइनस का हो जाए, वाइस वर्सा हो जाए, तब भी आंसर सेम ही आएगा। तो दिस इज द आंसर।